दुनिया भर में वैक्सिन की चर्चा के बीच अब ब्रिटन और अमेरिका जैसे देशों में टीका करण शुरू हो गया है इस बीच कोरणा वैक्सिन को लेकर हलाल और हराम जैसी बहस शिर गई है कुछ दार्मिक समुप्रतिबंदित सुवर के मास से बने वैक्सिन से सम्बंदित उत्पादकों को लेकर सवाल उठा रहे है जिसके चलते टीका करण अभ्यान में बादित होने की आशंका जताई जा रही है रिपोर्ट्स के मुताबिक वैक्सिन के बंदारन के दौरान उनकी सुरक्षा और प्रबाव बनाए रहने के लिए सुवर के मास से बने जिलेटीन का बड़े पैमाने पर इस्समाल किया जा रहा है हाला कि कुछ कमपनिया सुवर के मास के बिना टीका विक्सित करने पर कई साल तक काम कर चुकी है उधर फाइजर, मॉड़ना और एस्टरजेनिका की तरफ से इस मुद्धे पर आधिकारिक बयान भी दिया गया है उनके प्रवक्ताओं ने बताया कि उनके कोरोना वैक्सिन में सुवर के मास से बने उत्पादकों का इस्समाल नहीं किया गया है हाला कि अन्य कंपनियां ऐसी है जिनोंने यस्पस्ट नहीं किया है कि उनके टीकों में सुवर के मास से बने उत्पदलकों का इस्तमाल किया है या नहीं रिपोट के मुदाबिक एक तथ्य यह भी है कि स्विजलेंड की दवा कम्पनी नोवाटिस ने सुवर का मास इस्समाल किये बिना मैनी जाइटिस दीके तयार किये थे जबकि सौधी और मलेशिया स्थित कम्पनी एजे फार्मा भी ऐसा ही टीका बनाने का प्रयास कर रही है कोरोना वैक्सिन हलाल दरसल कई धार्मिक समूप्रतिबंदित सुवर के मास से बने उत्पादकों को लेकर सवाल उठा रहे है इसलामिक धर्मगुरों के बेच इस बात को लेकर अस्मंजस है कि सुवर के मास का इस्समाल कर बनाये गए कोरोना टीके इसलामिक कानून के तहट जायस है या नहीं इंडोनेशिया जैसे बड़ी मुसलिम आबादी वाले देशों में चिंता पसर गई है या तक कि इंडोनेशिया में हलाल सर्टिफिकेशन के बाद ही कोरोना वैक्सिनेशन को इस समाल करने की बात कही जा रही है इस पर ब्रिटिस इसलामिक मेडिकल अस्सोसिएशन के महास अचीव सलमान वकार का कहना है कि और्थोडॉक्स, यहुदियों और मुसल्मानों समित विबिन ने धार्मिक समोदायों के बेच टीके के इस समाल को लेकर असमंजस की सिती है जो सुवर के मास से बने उत्पादकों के इस समाल को धार्मिक रोब से आपवित्रा मानते है इस खबर के बारे में अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिक कर बताए वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले साथ ही कोरोना वैक्सिन से जुड़ी हर खबर सबसे पहले बाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले